सो हे गाइस, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। I hope कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो भाई हमारे जो हैं फाइनली जो subscriber sir हैं जो इतने टाइम से झूठी के साथ थे और कहीं ना कहीं देखिए झूठी का प्रमोशन वीडियो, ये फलाना वीडियो, ढिमकाना वीडियो, ये सब एक झूठ था। ऐसा झूठी ने अपनी पड़ोसन को expose kiya था कि वो शादीशुदा है, तीन बच्चे हैं। एक्चुअली मेरी लास्ट वीडियो में मुझे जो है सुनने में थोड़ा सा डाउट हुआ था, मुझे लगा था इसके दो बच्चे हैं लेकिन एक बेटी भी है और मैंने फ़ोटो क्रॉप करके भी डाली थी, तो सच में वाकई में लग नहीं रही थी तीन बच्चों की माँ है। और जो इनकी पड़ोसन है इन्होंने मना kiya था कि ये शादीशुदा नहीं है, लेकिन सब लोग जो झूठी की वीडियो देखते हैं उनको पता था कि उसने जो है उस दिन बर्थडे पार्टी में सब कुछ शो kiya था। सेम जो है पड़ोसन ने देखिए झूठी के जो subscriber sir हैं उनको expose कर दिया है। कहीं ना कहीं पड़ोसन ने भी अपना बदला ले लिया है कि भाई मुझे expose kiya गया तो मैं भी अब subscriber sir को expose करूँगी। झूठी तो देखिए जब वीडियो बनाती है इसको तीन साल हो गए, कितना ज़्यादा मतलब देख के वीडियो बनाती है कि कोई आ ना जाए मेरी वीडियो में, सब कुछ चीज़ें वो मतलब देखती है। लेकिन जो इनकी पड़ोसन है वो इतनी ज़्यादा कोई अच्छी ब्लॉगर नहीं है, ना ही कोई अच्छी एडिटिंग वो करती है। सीधा सीधा उसने वीडियो बनाई और डाल दी। जैसे ही उसने वीडियो डाली तो लोगों ने जो है subscriber sir को देख लिया। और जो मैंने ये फ़ोटोज़ लगाई है ना, ये जो है ये subscriber sir ही हैं। और एक चीज़ और बताऊं कि काफ़ी सारी कंफ्यूजन हो रही थी लोगों को कि वो जो दूल्हे राजा थे, जो झूठे के दूल्हे राजा थे, वो subscriber sir है। तो नहीं, फ़ोटो देख के बिल्कुल भी नहीं लग रहा, कहीं से भी मैच नहीं हो रहा कि वो जो लड़का था वो subscriber sir है। तो देखिए ये वाला डाउट तो जो है लोगों का क्लियर हो गया है कि वो जो लड़का है वो subscriber sir नहीं है, वो कोई और ही लड़का है। और अब अचानक से उसके साथ क्या हुआ है ये तो देखो नहीं पता। झूठी के जो subscriber sir थे ना वो तो फाइनली आज expose हो चुके हैं, क्योंकि हमेशा से जब भी ये वीडियो बनाती उनकी टांगे ही दिखाती थी, पैंट तक का हिस्सा खाली दिखाती थी और बोलती थी कि देखिए मैं इन्हें लाना नहीं चाहती वीडियो में, ऐसा है वैसा है। लेकिन आज जो फाइनली जो expose हो गए ना, उसके बाद मुझे लगता है कि शायद जो ये subscriber sir जिनका ये नाम ये लेके बोलती है, इनको शायद गुस्सा आया है। और गुस्सा इस वजह से आया है क्योंकि इनकी पड़ोसन ने जो है vlog बना लिया और सब लोगों ने उनको वहाँ पे देख लिया है, तो इसी वजह से जो है वो झूठी से उन्होंने लड़ाई वड़ाई करी है। और इसी वजह से इसने आज जो रात को, कल रात को इसने जो वीडियो बनाई थी गुस्से में कि आज के बाद मेरे घर के पास ना दिख जाइयो, इसकी तो इंटेंशन ही गलत है। यार एक बात बताओ, इतना टाइम से तुम्हारे पास कोई एक आदमी आ रहा है जा रहा है, अभी तक तुम्हें उसकी इंटेंशन ही नहीं पता लगी, और अब तो ये reaction चैनल वालों को भी thanks बोल रही है भाई। मतलब जो इसके सपोर्टर्स हैं वो भी कान खोल के सुन लो, ये reaction चैनल वालों को जो है thanks बोल रही है कि हाँ thank you, मैंने, मैं, ये लोग तो हमेशा बोलते ही थे, मुझे समझाते थे, लेकिन मैं ही कभी नहीं समझती थी, मुझे लगता था नहीं ये लोग जो है हमेशा झूठ बोलते हैं या फिर ये उल्टा सीधा बोलते रहते, तो मैंने कभी इनकी बात मानी ही नहीं। और देखिए जो भी रिएक्शन चैनल वाला है ना, उसकी ना कभी भी किसी से ना तो दोस्ती होती है और ना ही किसी से वैर होता है, ठीक है। और हर रिएक्शन चैनल वाला ऐसा नहीं है कि ज़बरदस्ती किसी के पीछे पड़ा है, बिल्कुल भी नहीं। जब तक कोई चीज़ गलत होती हुई नहीं दिखती तब तक कोई इंसान नहीं बोलता। अगर एक इंसान देख रहा है कि बार बार व्लॉग में गलतियाँ और बार बार झूठ ये चीज़ें सामने लोगों के लेके आ रही है, तब इंसान जो है लोगों की आंखों के ऊपर कहते हैं ना कि एक पर्दा पड़ गया, उसको हटाने के लिए ना इंसान बोलता है। मुझे ये नहीं पता कि इतनी सारी गालियाँ क्यों दे रही है वो, इसके बच्चे के लिए इतना सामान लेके आता है। ये बोलती है कि आ, ये वाला जो सामान है ना, जो पटरी पे जो लगा होता है सामान, जो बिल्कुल सस्ता सस्ता जो यूज्ड होता है, वो वाला सामान लेके आता है। लेकिन भाई हम अब कैसे माने, तूने इतना सारा सामान जो है तू इस इंसान से ले चुकी है। और दूसरी बात ये बोलती है कि गुजरात रहता है, गुजरात रहता है, लेकिन आप चीज़, आपने ये चीज़ नोट की है, इसकी मम्मी को गए कितने दिन हो गए और उससे पहले ये subscriber sir आए हुए थे, तो क्या इतने दिन से कोई इंसान ऐसे ही घूम रहा है? बिल्कुल भी नहीं। उसका जो है इससे कोई ना कोई ऐसा रिलेशन है, तभी इसकी मम्मी जो है इसको रात को चेक करके जाती है, इसकी मम्मी को डाउट रहता है। अब जो इसने ये चीखने चिल्लाने वाली वीडियो बनाई ना, ये सिर्फ और सिर्फ इसलिए बनाई है क्योंकि उनका जो चेहरा था ना वो रिवील हो चुका है और कहीं ना कहीं लोगों के सामने ऐसा इसको प्रेजेंट करना है कि देखिए ये कितना गंदा इंसान है, ये मेरे बेटे पे ऐसा करता है, इसकी तो इंटेंशन ही गलत है। और दूसरी बात मैं subscriber sir को कहना चाहती हूँ, जिसका नाम I think Dharmesh बताया जाता है, कि ये खुद भी मैरिड है। एक बात बताइए, कितने सारे इंसान, कितने सारे मैन और वुमेन जो है अभी ये वाली पॉडकास्ट सुन रहे होंगे कि कोई भी इंसान मैरिड होके किसी भी शादीशुदा औरत या एक बच्चे की माँ के साथ कैसे कोई इतना ज़्यादा भाई घूम सकता है, कोई इतने सारे गिफ्ट्स ला के दे सकता है, मतलब अपनी फैमिली से इतने इतने दिनों तक दूर कोई इंसान किसी दूसरी औरत या दूसरे के बच्चे के लिए कैसे जा सकता है। और अगर भाई इतना ही ज़्यादा प्यार है तो बच्चे को गोद ले लो ना, कुछ प्रॉपर्टी उस बच्चे के नाम करा दो। ऐसा भी नहीं है कि भाई इसके बच्चे नहीं हैं और तभी जो है ये इसके बच्चे को प्यार करता है, ऐसा भी नहीं है, इनके खुद के अपने बच्चे हैं, ये जो है मैरिड है। और बताया यही जाता है कि अपनी वाइफ के साथ जो है एक बार इनके घर पे आया था, उसके बाद से ये आदमी जो है रेगुलर उसने आना स्टार्ट कर दिया। और दूसरी बात ये कि देखिए सभी ने इसको पहले ही बोला था कि जैसा ये बताती है कि गुजरात रहता है ये है, और लेकिन इसने भी सरासर जो है बीच में झूठ बोला है कि मेरे पास सारी आइडेंटिटी है, मैंने सब कुछ देखा है इनका, मुझे इनका एड्रेस भी पता है, मेरे पास सब कुछ है, आधार कार्ड भी मैंने देखा हुआ है इनका। तो जब तूने इतना सारी चीज़ें देखी हुई तो फिर अब तू ऐसा क्यों बोल रही है कि ये मुझे लगता है कि ये इंसान जो है कहीं गुजरात का रहने वाला नहीं है, ये इंसान जो है हिसार का रहने वाला है। तो इसकी ये बात जो है हमें नोट करना, किस किस ने ये चीज़ सुनी थी, इसने बोला था कि मुझे पता है ये वहाँ का रहने वाला है, ऐसा नहीं है हिसार का नहीं है।
और देखिए ये ट्रेन से सफ़र करते हैं, प्लेन से सफ़र इसलिए नहीं कर रहे। इसने कहीं ना कहीं reaction चैनल वालों को या फिर ये कह लीजिए जो इसकी ऑडियंस है, जो इसको नीचे कमेंट करती है, उनको जो है गलत ठहराया था। इसकी ये आदत हमेशा से रही है, आपको पता है कि इसकी किसी से भी नहीं बनती है ना, जिसका जिसकी जो है अपने ब्लड रिलेशन वालों से ना बनती हो तो भाई ये तो खैर है ही कौन, ऐरा गहरा नत्थू खैरा, भाई तू है ही कौन, तुझे तो ये क्या ही समझेगी। और जब ये कल वहाँ पे घूम रही थी ना, आप वो व्लॉग देखना इसकी फ्रेंड वाला, और हो सकता है कि आने वाले टाइम पे ये अपनी फ्रेंड का व्लॉग भी प्राइवेट करवा दे। और उस व्लॉग में जहाँ तक ये बोल रही थी क्या ही पैसा खर्च किया है, मेरे से एक एक पैसा ये इंसान लेता है, कहीं भी कुछ खर्चा होता है तो मेरे से पूरा पैसा लेता है, इसने ऐसा बोला। लेकिन इसने उस व्लॉग में दिखाया कि हम छोले भटूरे खा रहे हैं, हम बर्गर खा रहे हैं, हम यहाँ जा रहे हैं, इवन रिक्शा का किराया भी जो है ना subscriber sir दे रहा है। और किराया तो छोड़ो, मंदिर में जो हम दान के लिए पैसे चढ़ाते हैं दस बीस रुपए जो भी हम पैसे चढ़ाते हैं अपनी श्रद्धा से, वो भी ये subscriber sir दे रहे हैं। तो उस टाइम तुम्हें क्या हो गया था? और उस वीडियो में अगर आप देखोगे तो ये खुद जो है घूमने की बातें कर रही थी। उस व्लॉग में आप नोट करना, शाम हो गई थी तो ये बोल रही थी पता नहीं कौन सी एक जगह है वहाँ पे बोल रही थी कि, कि क्यों ना आज ही सब जगह जो है ना हम लोग घूम लेते हैं। और उसके बाद ये गई भी, आठ बज चुके थे, अंधेरा हो चुका था, और ये और इसकी सहेली जो इसकी पड़ोसन बताई जाती है वो subscriber sir के साथ जो है रात के आठ नौ बजे तक बाहर घूम रही थी। उसके बाद जो है आ, कल ये वीडियो बना के कितना ज़्यादा उस इंसान को जो है बदनाम कर रही है। चाहे तो वो भी इसकी बहुत सारी पोल पटियाँ खोल सकता है, ऐसा नहीं है कि भाई हाँ ये बिल्कुल ही शरीफ है या फिर ये दूध की धुली हुई है, इसने ऐसा कुछ नहीं किया होगा या इसने उसको नहीं लूटा होगा, बिल्कुल भी नहीं। इंसान जो है चुप रहेगा क्योंकि वो कभी यूट्यूब पे आया ही नहीं है ना। काफ़ी लोग बोलते हैं कि उसका कोई चैनल ही नहीं है, लेकिन अगर उसको अपनी इज़्ज़त प्यारी है, अगर जिस तरीके से इसने इतना ज़्यादा गंदा बोला है उस आदमी के लिए, अगर वो सच में ऐसा नहीं है तो उसे यूट्यूब पे आना चाहिए और अपना पक्ष जो है लोगों के सामने रखना चाहिए। अदरवाइज़ क्या होगा कि मुझे लगता है कि शायद उसकी फैमिली भी देखती होगी, उसके बच्चे हैं दो बड़े बड़े, जहाँ तक ये बताती है कि वो बावन साल का है, तो भाई तुझे क्या इंटरेस्ट था ऐसे इंसान में कि वो बावन साल के, तू क्यों उसके साथ घूम रही थी? और कोई भी इंसान किसी के साथ बेवजह एक पैसा खर्च नहीं करेगा किसी के ऊपर आज के टाइम में। क्या इसको नहीं पता? ये औरत कभी भी किसी के ऊपर बेवजह एक पैसा भी खर्च करती है, चाहे इसकी माँ ही क्यों ना हो, अगर उसके ऊपर भी एक पैसा भी खर्च करती है तो दस बार सुनाती है, है ना। इसे कुछ मतलब होता है तो ये पैसा खर्च करती है। तो ऐसे ही सामने वाला इंसान है, उसको तुझसे कुछ मतलब होगा, कुछ मतलब निकालना होगा। अब क्या पता उसकी क्या इंटेंशन है तेरे लिए, तेरे बच्चे के लिए। और मैं तो ये कहूँगी कि वो इंसान भी आवारा ही है, बिल्कुल आवारागर्दी जो है कर रहा है। इतने दिन से अगर वो गुजरात में रहता है तो हिसार में क्यों पड़ा है? इस चीज़ के ऊपर इसके भाई को, इसके घर वालों को अपनी बेटी के ऊपर एक्शन लेना चाहिए। थोड़ा सा जो है ना उसकी जो है लगाम बोलते हैं वो कसनी चाहिए। मुझे जो है इसकी मम्मी बिल्कुल जो है हंड्रेड परसेंट बिल्कुल ठीक लगती है, जो कि इसके ऊपर एक लगाम कस के रखती है। कहते हैं ना कि एक बेटी के ऊपर माँ बाप का साया होना बहुत ज़रूरी है।
एक कहते हैं कि सिर पे किसी बड़े का होना बहुत ज़रूरी है, तो वही चीज़ ना इसकी मम्मी करती है, क्योंकि इसकी मम्मी को पता है इसके करेक्टर का बहुत अच्छे से पता है। ये सोशल मीडिया पे दस बार गा चुकी है कि मैंने शादी से पहले क्या क्या कांड करे थे और मेरी मम्मी को ही बताया था। अब कोई भी लड़की अपने माँ बाप को ऐसी गंदी गंदी चीज़ें बताएगी तो उसके माँ बाप आने वाले टाइम में क्यों ना उसके ऊपर शक करेंगे, और वो भी ऐसे टाइम में जब वो अकेली रहती हो। तो इसकी मम्मी का इसको चेक करना, इसकी मम्मी का बार बार जो है इसको देखना, तो वो कहीं ना कहीं बिल्कुल ठीक है। इस फाइनली जो है subscriber sir का भी इसने बाजा बजा ही दिया है, जैसे कि ये सबका ऑलरेडी बजाती आई है। लेकिन अब देखना बाकी ये रहेगा कि आने वाले टाइम में जो ये सीरीज स्टार्ट करती है अपनी पड़ोसन का बैंड बजाने की, वो कब से स्टार्ट होता है, क्योंकि ये कभी भी किसी को नहीं छोड़ती। तो गाइज़ आप लोगों का क्या कहना है इस वीडियो के बारे में कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें एंड बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। सो बाय, मैं मिलती हूँ आपसे एक न्यू वीडियो में, तब तक के लिए बाय।